हैलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Digital Gulab Guru चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग जो है सीखने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही aayushman card ki new list 2023 की कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें अपना नाम कैसे देख सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि आयुष्मान कार्ड क्या होता है तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ी सी जानकारी बताना चाहूँगा कि आयुष्मान कार्ड एक ऐसा कार्ड है जो इंडिया गवर्नमेंट की तरफ से जारी किया जाता है। अगर आपके पास ये कार्ड है तो आपको इंडिया गवर्नमेंट की तरफ से पूरे पाँच लाख रुपए तक का फ्री इलाज आप इंडिया के किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या फिर कुछ ऐसे प्राइवेट हॉस्पिटल को भी इसमें लिस्ट किया गया है जिसके अंदर आप अपना पाँच लाख रुपए का बिल्कुल फ्री में इलाज करवा सकते हैं। तो इंडिया में जितने भी लोग हैं उनके लिए ये कार्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस कार्ड से आपको पाँच लाख रुपए का फ्री इलाज तो फायदा मिलता ही है, इसके अलावा इस कार्ड से और भी बहुत सारे फायदे हैं, तो आपको इस कार्ड को ज़रूर बनवाना चाहिए। आपको अगर ये कार्ड बनवाना है तो सबसे पहले आपको लिस्ट चेक करनी होगी, क्योंकि अगर आपका लिस्ट में नाम होगा तभी ये कार्ड आपका बनाया जाएगा। तो लिस्ट में नाम कैसे चेक करना है ये मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो को आप पूरा देखिए, स्टेप बाय स्टेप आप सीख जाओगे कि आप aayushman card ki new list kaise डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं।
इसके लिए आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन में सबसे पहले तो गूगल ओपन कर लेना है। अगर आप ये वीडियो कंप्यूटर या फिर लैपटॉप से देख रहे हैं तो भी आपको उसके अंदर गूगल ही ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको गूगल में लिखना है सेतु पी एम जे वाई। जैसे ही आप ये लिख करके गूगल में सर्च करेंगे तो ये जो पहली वेबसाइट आपको मिलेगी Setu dot P M J A Y dot G O V dot in की, आपको जो है इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है। वेबसाइट पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आप जो है Setu dot P M J Y dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाओगे। यानी कि आप नेशनल हेल्थ अथॉरिटी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इंडिया गवर्नमेंट की, आप उस पर आ जाओगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, ये जो थ्री लाइन दिखाई दे रहा है आपको, इसी थ्री लाइन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर हमको जो तीसरा ऑप्शन दिखाई दे रहा है बेनिफिशरी डेटाबेस, हमको जो है इसी तीसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, बेनिफिशरी डेटाबेस पर। जैसे ही आप जो है बेनिफिशरी डेटाबेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो इसके बाद जो है आपके सामने जो है आयुष्मान कार्ड लिस्ट को देखने का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे की साइड में आना है। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। जो भी मोबाइल नंबर आपके पास इस समय अवेलेबल है, यानी जो भी आपके पास मोबाइल नंबर है वही मोबाइल नंबर इसके अंदर आपको डालना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, ये आपको ध्यान देना है। जैसे ही आप मोबाइल नंबर डाल करके गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो जो भी आप मोबाइल नंबर डालेंगे उस पर एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको इसके अंदर भरना है और इसके बाद जो है साइन इन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा और आपके सामने जो है आयुष्मान कार्ड को जो लिस्ट होती है उसको डाउनलोड करने का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक रूरल दिखाई देगा और एक अर्बन दिखाई देगा। आपको क्या करना है, थोड़ा सा इसमें नीचे की साइड में आना है। अगर आप जो है नगरीय के रहने वाले हैं यानी कि टाउन एरिया के रहने वाले हैं तो आप अर्बन पे क्लिक करेंगे। अगर आप जो है रूरल के रहने वाले हैं यानी ग्रामीण क्षेत्र के यानी गांव के रहने वाले हैं तो आप रूरल पे क्लिक करेंगे। तो हमारा रूरल पे पहले से ही क्लिक है तो हम इसी पे क्लिक रहने देंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, इस वाले बॉक्स में अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसके अंदर आपको जो है अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और इसके अंदर आपको जो है अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना है और इसके अंदर आपको अपने गांव का नाम सेलेक्ट करना है। तो जैसे ही आप इस बॉक्स पे क्लिक करोगे यहाँ पर जो है उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आएगी। यहाँ पर आपको जो है स्टेट सेलेक्ट करना है। इसके बाद इसके अंदर जो है आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है।
जैसे ही जो है आप ये सारी डिटेल भरोगे, जैसे अपना स्टेट, अपना ज़िला, अपना ब्लॉक, इसके बाद अपना गांव का नाम जैसे ही सिलेक्ट करोगे, इसके बाद जो है aayushman card ki new list ऑटोमेटिक नीचे की साइड में आ जाएगी। उसको देखने के लिए आपको इस पेज को थोड़ा सा नीचे की साइड में स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे गांव में जितने भी लोग हैं सभी का नाम यहाँ पर दिखा रहा है। इसी तरीके से अगर आप अपने गांव की लिस्ट निकालोगे तो उसमें भी आप अपना नाम ढूंढ सकते हो। यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान देना है कि कभी-कभार सर्वर डाउन होने की वजह से ये वेबसाइट जो है लिस्ट निकाल कर नहीं दे पाती है। तो जब भी सर्वर डाउन रहेगा, आपकी लिस्ट अगर निकल कर नहीं आती है तो आपको कुछ घंटों तक वेट करना है। उसके बाद जो है आप आसानी से यहाँ से जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है उस प्रोसेस को फॉलो करके आसानी से aayushman card ki new list को डाउनलोड कर सकते हो। बस यहाँ पर थोड़ा बहुत सर्वर प्रॉब्लम आती है, बाकी सारी चीज़ें बिल्कुल सही तरीके से काम करती है। उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पर अगर पहली बार हो तो चैनल को SUBSCRIBE करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।